SuccessWithSumankvS में आपका स्वागत है। Today the name of the chapter is too much water too little water. बहुत संयोग की बात है कि आज हम वाटर के बारे में पढ़ेंगे और वाटर से होने वाली कई तरह की कठिनाइयों और वाटर के उपयोग से कई प्रकार के संसाधन के बारे में हम जानेंगे, सीखेंगे। दोस्तों, इस परिवार को बढ़ाना आपके हाथ में है। मैं आप लोगों से यही अपेक्षा करता हूँ कि अगर मैं आपको ठीक से पढ़ाता हूँ तो आपको इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर भी करना चाहिए। कमेंट का मुझे इंतज़ार रहता है, क्योंकि कमेंट पढ़ने पे आपकी समझ, आपकी भावना को मैं भी समझ सकता हूँ, मैं भी आपकी भावना को समझ सकता हूँ। उसका जो माध्यम है वो कमेंट है। आप कमेंट में सुझाव दे सकते हैं। इसके लिए मैं आपके कमेंट का हमेशा इंतज़ार करता हूँ, लेकिन कमेंट आता नहीं है। मैं आशा करता हूँ कि आप लोग कमेंट भी करेंगे और इसको शेयर भी करेंगे। इस चैनल को बड़ा बनाने में आप लोग का बहुत ज़्यादा योगदान होना चाहिए। तो मित्रों, too much water too little water में हम शुरू करते हैं। वाई सेव वाटर, हमें पानी को क्यों बचाना चाहिए, क्यों उसे संरक्षित करना चाहिए। The water crisis is looming in the world. ये बहुत बड़ी समस्या है, not only for all country या particular states only. It is a big crisis of all over the world because we know the sweet water, that is a drinking water, is only present 2.5% in the universe. तो ये सारे फैक्ट है जो आपको बताने जा रहा हूँ और एक चित्र के माध्यम से मैं आप लोगों को ये संदेश भी दे रहा हूँ कि every drop of water counts, means हमें एक एक बूंद को बचाना चाहिए, सावधानी के साथ उसका इस्तेमाल करना चाहिए।
बच्चों के साथ साथ उनके गार्जियन, उनके दोस्त, उनके परिवार, उनके आसपास के लोग भी इस चैप्टर से बहुत सारी जानकारियाँ ले सकते हैं कि आखिर हमें पानी को बचाने से क्या फ़ायदा होगा और नहीं बचाएँगे तो उससे क्या क्या समस्याएँ उत्पन्न हो सकती है। मित्रों, और water resources are under presume. आप वाटर रिसोर्सेज के बारे में जब जानेंगे, सुनेंगे, उसकी स्थिति को देखेंगे तो मुझे पूरा उम्मीद है कि आपकी चेहरा, आपके रोंगटे सिहर जाएँगी। Millions of people in the world live with less than thousand litres of water a day. ऐसे मिलियंस में लोग की संख्या है जो कि अपनी आवश्यकता जितनी होनी चाहिए उतना वाटर नहीं यूज कर पाते हैं। ये वर्ल्ड का विडम्बना है कि पानी का क्राइसिस और उसका यूज इतना बढ़ गया है कि लोग एक हज़ार लीटर एक दिन में खर्च नहीं कर सकते हैं। और water problem is becoming a hunger problem. पानी की भूख बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और इसको किस किस तरह से हम चित्रों के माध्यम से सीख रहे हैं। It's a time to give water a second thoughts. हमें पानी की क्राइसिस को देखने के लिए इन सभी इमेजेस को देखकर हम इमेजिन कर सकते हैं, कल्पना कर सकते हैं। अभी हम जहाँ से आपको क्लास ले रहे हैं इस जगह पे पानी की समस्या नहीं है, लेकिन एक कहना उचित नहीं होगा कि यहाँ पे पानी की क्राइसिस कभी पानी का क्राइसिस होगा ही नहीं, क्योंकि ये पूरा संसार, पूरा धरती एक दूसरे से जुड़ा हुआ है और जब एक जगह समस्या उत्पन्न होता है तो धीरे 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 हर जगह वो समस्या फैलने लगता है। इसका एग्जाम्पल आप देख सकते हैं कि अभी विगत के वर्षों में कोविड नाइन्टीन ने पूरे संसार को अपने प्रकोप में कितने जल्दी ले लिया था और त्राहिमाम की स्थिति उत्पन्न हो गई थी।
We thanks to our scientist and doctors and researchers कि इतनी जल्दी इतने बड़े पेंडेमिक पे हम लोगों ने काबू पा लिया। फिर भी अभी डर रहती है, कहीं से न्यूज़ बनकर आ जाता है कि फ़लाने कंट्री में फिर से कोविड स्प्रेड करने लगा है, तो सारे देश सतर्क हो जाते हैं। <clears throat> नाउ दोस्तों, water crisis is not a little small and unavoidable problem. We get this information from newspaper also, different types of pictures, different types of topics which are related to the water crisis are also here in the PowerPoint. You can see here. Now there are different types of information and awareness are going to be spread by different types of community like students, social workers and the elite persons. Now we are going to check the water. Water, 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 save the precious water. जैसे हम छोटे थे तो पानी का महत्व नहीं समझते थे। धीरे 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 जैसे जैसे आईक्यू लेवल का डेवलपमेंट होता है, हम हर समस्या और उससे होने वाले कठिनाइयों के बारे में जानते हैं। तो वाटर पे रिलेट पे जो पोएम है, <clears throat> save each drop cause that's what you have got. There plenty of water, there plenty of water for you and me, but don't waste it or we don't have any. पानी है हमारे लायक, जहाँ पे भी है, जिसके पास ज़्यादा पानी है उसे पानी को हिसाब से और प्रिकॉशन के साथ इस्तेमाल करना चाहिए। उसे वेस्टेज नहीं करना चाहिए, उसे ख़राब नहीं करना चाहिए, अननेसेसरली उसको यूज़ नहीं करना चाहिए। Drink water and be healthy, save water and be wealthy. पानी को पिएंगे तो स्वस्थ रहेंगे और पानी को बचाएंगे तो हम वेल्दी अर्थात धनी रहेंगे पानी के पानी को, जो पानी के संसाधन है, वाटर के जो संसाधन है, वो हमारे पास प्रचुर मात्रा में रहेगा। Better drink water than to call a doctor. पहले अच्छी तरह से पानी पिएंगे तो हमें डॉक्टर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर हम दूषित पानी का ग्रहण करते हैं, दूषित पानी को पीते हैं, तो हमें कई तरह की बीमारी होगी। डिफरेंट सोर्सेस ऑफ वाटर। अब हम पानी के सोर्सेस के बारे में यहाँ पे चर्चा कर रहे हैं। जैसे सबसे पहले आपने देखा रिवर, रिवर, फिर आपने देखा ग्लेशियर। ग्लेशियर का स्पेलिंग आपको याद रखना है, ग्लेशियर के चित्र को देखना है, ग्लेशियर किस तरह से बर्फ से ढका हुआ है और कैसे यहाँ से पानी ये बर्फ बनते हैं, इसके बारे में मैं अभी एक छोटा सा एग्जाम्पल के साथ बताऊंगा। एग्जाम्पल ये है कि ग्लेशियर पे बर्फ़ जमता क्यों है और फिर जब जम गया तो वो फिर बर्फ़ पिघलता कैसे है। तो जैसे हम जानते हैं बच्चों कि हमारी जो धरती है, पृथ्वी है, वो रोटेट कर रही है और रोटेशनल जो अर्थ है और हमारा जो सन है, सन कांस्टेंट है लेकिन अर्थ रोटेट कर रही है सन को। तो जो पोर्शन अर्थ का सन के पास आएगा वहाँ पे जो बर्फ जमे हैं वे धीरे धीरे वाटर बन जाएंगे, पिघलने लगेंगे और जो पोर्शन सन से दूर रहेगा वहाँ पे बर्फ बनेगा। इसको लमसम में आपको समझ के रखना है। Now you can see the waterfall here, waterfall, hand pump, hand pump very very traditional water resource is hand pump. The people is just taking the use of hand pump. And now well, it is the very old tradition resource of water, that is well. Now pond. These all are the water resources. Now question is this, you put the name of some water resources. तो आप वाटर रिसोर्सेज के बारे में बता सकते हैं कि रिवर है, वेल है, पोंड है, ग्लेशियर है, हैंड पंप है, ये सारे आप अपने आंसर में दे सकते हैं। या इसमें से चार में से तीन ऑप्शन रहेगा और एक कोई और ऑप्शन रहेगा जिसको आपको निगेटिव क्वेश्चन जो पूछा जाएगा कि इसमें से कौन से वाटर रिसोर्स नहीं है, तो उसको सावधानी से आपको पढ़ना है और टिक करना है। KVS यहाँ से क्वेश्चन बनाता है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से आता है। <clears throat> दोस्तों जब भी हम मस्ती के लिए निकलते हैं, किसी बीच के किनारे जाते हैं या किसी पोंड के किनारे जाते हैं, तो हम पानी का ध्यान रखें कि पानी हमें आवश्यकता के अनुसार ही यूज करना है, क्योंकि पानी हमें बचाना है, फिर धरती को भी बचाना है और इस जीवन को भी बचाना है। दोस्तों, SuccessWithSumankvs में हमेशा से आपका स्वागत है और आप इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और आप अपनी भावनाओं को कमेंट के माध्यम से आप मुझ तक भेज सकते हैं। मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहता है। Now uses of water, अब हम पानी का प्रयोग देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं वॉशिंग, कपड़े को धोने में, चित्र में भी दिखाया गया है, कपड़े को धोने में हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी, जहाँ पे हम इलेक्ट्रिसिटी को बनाते हैं। आप देख सकते हैं चित्र में कि पानी कितने तेज़ी से फ्लो कर रहा है और वहाँ से वी कैन क्रिएट इलेक्ट्रिसिटी। उसके बाद बाथिंग, now watering plants, पौधे में भी पानी देते हैं हम, cooking, drinking and many mores. हम कभी-कभी देखते हैं कि पानी का इस्तेमाल हम लोग जैसे स्विमिंग पूल के माध्यम से भी करते हैं, इंटरटेनमेंट के लिए बच्चे को वहाँ पे ले जाते हैं और बच्चे बहुत ही प्रसन्न होते हैं जब स्विमिंग पूल का यूज करते हैं। लेकिन वहाँ पे भी पानी का इस्तेमाल हमें बहुत ही सावधानी से करना है और करना चाहिए। Now we will talk about water cycle. Water cycle में देखते हैं हम कि बादल से बारिश हो रही है और फिर ये बारिश धरती पे आ रही है, फिर यहाँ से सन, फिर सन रेज के थ्रू एवापोरेशन होते हुए दोबारा फिर बादल बन जाती है। तो ये प्रोसेस वाटर साइकिल कहलाता है। Now different types of containers use to store water. पानी को स्टोर करने के लिए अलग-अलग कंटेनर है जो आप चित्र में देख रहे हैं, और इन सभी चित्रों को आपको नाम लिखना है और अपनी कॉपी में इसको ड्रॉ भी करना है। और वाटर हार्वेस्टिंग के बारे में अब हम जानेंगे कि water harvesting is the latest method of store rain water.
पिछले विगत केवीएस और सीटेट में पूछा गया था कि वाटर हार्वेस्टिंग क्या है। तो water harvesting is the latest method to store rain water. उसमें ऑप्शन था rain water, drain water, river water and well water. तो आपको ध्यान रखना है कि water harvesting is a rain store of rain water. Now water pollution, इसके कारण को जानते हैं, इसके रीजंस को जानते हैं। Animals drinking water from the same pond, washing clothes near a pond और a well, open well, taking out water from a container with bare hands, industries polluting water through chemicals. जैसे कि जहाँ पे पानी के स्रोत हैं वहाँ पे जानवर भी पीते हैं। जानवर के लिए हमें अलग से व्यवस्था करना चाहिए। कपड़े को उसी में धोते हैं, फिर हम उसमें गंदगी भी डालते हैं, फिर फैक्ट्री से निकलने वाले केमिकल्स भी उसमें जाते हैं। तो इन सभी कारणों से पानी पॉल्यूटेड हो जाता है और हमें इन सब चीज़ों से बचना चाहिए। Women washing clothes in the pond, आप देख रहे हैं कि इसमें डिटर्जेंट का भी यूज कर रही हैं, जिससे पानी क्या होगा, पानी दूषित होगा, पॉल्यूटेड होगा। Now open well without lid, जहाँ से हम पानी पीते हैं उस वेल को ढक कर रखना चाहिए, हमें ओपन नहीं रखना चाहिए। Now using water with bare hands, और हमें पानी का इस्तेमाल करते समय बेयर हैंड्स नहीं रखना चाहिए, क्योंकि उस हाथ का गंदगी उस पानी में मिल जाएगा और पानी को दूषित कर देगा। बच्चों, मेरे मित्रों, मेरे साथियों, इस तरह से too little water too much water chapter में हम पानी से संबंधित जितने भी फैक्ट्स था अभी हम लोगों ने इसका अध्ययन किया। अब हम आगे देखते हैं कि वेस्टेज ऑफ वाटर, पानी का हम कहाँ कहाँ पे वेस्ट कर सकते हैं पानी। जैसे रनिंग वाटर टैप, नल को खुले छोड़ देने से पानी का वेस्टेज होगा, पानी अननेसेसरली गिरेगा। आप देख रहे हैं कार वॉशिंग, कार वॉशिंग में डायरेक्ट टैप को खुला हुआ है और पानी अननेसेसरली कार को धो रही है। आप पहले उसको ब्रश करते फिर टैप को खोलते तो कम पानी का इस्तेमाल होता। दूसरा, Taking a shower bath, आप देख रहे हैं कि यहाँ पे टेप खुला हुआ है और ये जो बच्चा है पानी का वेस्टेज कर रहा है। आप लोग भी सुबह उठते हैं, जब आपकी मम्मी उठाती हैं तो आप ब्रश करने जाते हैं तो टेप को खुला छोड़ देते हैं और पानी टेप में गिरता है, पानी वेस्ट होता है और आप उस पर ध्यान नहीं देते हैं। तो आज से आप पानी को वेस्ट होने से बचाएंगे, टैप को खुला नहीं छोड़ेंगे। इस उम्मीद के साथ मैं आप लोगों को इस संदेश के माध्यम से सेव वाटर चैप्टर का अध्ययन करा रहा हूं कि इन सारे फैक्ट्स जो वाटर क्राइसिस के लिए कारण बनते हैं उस पे आप ध्यान देंगे और उससे बचेंगे ताकि पानी हम अत्यधिक से अत्यधिक बचा सके। Washing the floor instead of mopping it. अब हम क्या करते हैं कि उसको फ्लोर पे पानी ज़्यादा से ज़्यादा गिराते हैं और कम पानी गिराकर भी हम उस फ्लोर को साफ़ कर सकते हैं। तो these all are the facts. Now water is precious, save it. मैं इसी कोट के साथ आप लोगों से आज की क्लास से विदा लेता हूं और मैं आशा करता हूं कि आज की क्लास व्यक्तिगत रूप से और परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ही महत्वपूर्ण रहा, ताकि आप पानी के एक-एक रिसोर्स, उससे होने वाले बेनिफिट्स और उससे होने वाले डिफरेंट टाइप्स के बीमारी या क्राइसिस के बारे में सीखा। दोस्तों, आज इस चैप्टर में यहीं तक। SuccessWithSuman, once again welcome to all of you and thank you. जय हिंद, जय भारत।